नमस्कार मेरे भक्तो आप सबका एक बार फिर से आपके चैनल प्राचीन मंतर रहिश्या में हम स्वागत करते हैं जी हाँ भक्तो आज आपके लिए जो वीडियो लेकर आया हूँ इस वीडियो में दिया गया मेरा एक टोटका आपकी लाइफ में आ रही एक बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर सकता है अगर भक्तो आप अपने दुश्मन से चिंता में हैं काफी जला तंग किया हुआ है आपके दुश्मन ने बढ़ कर सकता है आज किस वीडियो में मैं कहता हूँ एक बार अगर आप यह मंतर बोल देंगे तो भक्तो आपका शत्र अधरत्रों कर मरेगा जी हां वक्तो आज रात या फिर दोस्तो किसी भी शनिवार की रात आप ये मंतर बोल देते हैं तो देखिए दोस्तों आपका शत्रु तरब तरब करमरता है आपको करना क्या होगा किस परकार से टोटका करना है पूरी जानकारे आपको दी जाएगी बस वीडियो में अंतक बने रही एगा और जो पहली बारा आप पंगाल दुष्मन को शरवनाश करने के हर वो तरीके टोटके बताये जाते हैं जो तांत्री क्रिया होती है तो अगर आप सफर होना चाहते हैं तो हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करने बहुत सी लापगारी वीडियो भी यानि बागी है तो वक्तों अगर आपकी किस नहीं भी बड़ी क्यों ना हो कारण्टी के साथ आपकी समस्या का इराज होगा आपको करना क्या होगा वो आपको बता देंगे उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी देखेब बगतों सबसे पहले तो बता दो कि श्टोटके का इस्तैमाल आपने अर्दरात्र में करना शनिवार के दिन आपने करना क्या होगा सबसे पहले दुश्मन की तस्वीर ले लिए आपको दुश्मन की तस्वीर लेनी होगी कोई भी जो आपका दुश्मन आपको तंग कर रहा है परेशान कर रहा है आपको धंकी देता है उसकी तस्वीर लेनी होगी अब जैसे आप अपने दुश्मन को सज़ देना चाहते हैं. वैसे उसके बाद आपने क्या करना है? इस फोटो को आपने ایک मोली के धागे से लपेट देना है. मोली का धागे से ज़ी अच्छी तरीके से कवर हो जाए तो इसके बाद आपने क्या करना है? जो फोटो ली है इस फोटो को किसी भी आपने कब्रिस्तान शम्शान में जाकर आपने इस फोटो को जला देना है भगतो जैसे ही फोटो जलेगी आपका शत्तुर तडपेगा आपका शत्तुर तडप के मरने के लिए वो पूरी तरह से तडपना शुरू हो जाएगा भगतों आप इस तोटके का इस्तेमाल तब ही करें जब आपका शत्रु बिलकुल आपको पता है कि हाँ यही शत्रु आपको चिंता में डाल रहा है अन्य था आप इस टोटके का बिल्कुल भी कदापी इस्तेमाल ना करें क्योंकि 100 पूरी गिरिया बदा देता हूँ आपने क्या करना है कि सबसे पहले जैसे ही जलाते हैं इस गहर आकर आपने मंतर बोलकर सोजा रहा है इस मंतर को बोलिएगा और बोलकर मंतर आपने सोजा रहा है इतना सा काम करना होगा आपके सामने रिजल्ट होगा भगतो आप खुद बोलेंगे कि वहा क्या टोटका था मेरी लाहिप बन गई अगर आप किसी परकार के कोई भी समस्या में जूज रहे हैं महान बाबाजी के नमबर आपकी सक्रीन पर दिया है वक्तो ये वो महान बाबाजी है जो ना जाने कितने वेक्टियों को सफल कर चुके हैं अगर आपको भी लगता है कि आपकी जिंदगी में बहुत बड़ी प कोल किजिए हम आपका हर एक संब्साहिता करेंगे आपका इलाज करेंगे धन्यवाद बड़ी